Hello everyone. So मैं वीडियो नहीं बना पाया था लास्ट के दो दिन की बिकॉज मैं कंप्लीट रेस्ट ले रहा था, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई। बट सो मेरा डे सिक्स सेवन और आज का दिन एट सो अगर मैं इन तीन दिन की बात करूँ तो मैंने बहुत रेस्ट किया है। uh, खूब सोया हूँ मैं और मेडिकेशन प्रॉपरली टाइम पे ली है। स्टीम मैंने रिगरसली ऑन टाइम लिया है। स्मेल uh, तो नहीं आ रही मुझे टेस्ट अभी भी है। एंड थ्रोट मेरा कम्प्लीटली ठीक नहीं हुआ आई थिंक ज़्यादा इसमें इन्फेक्शन है थ्रोट में तो इसलिए मैंने पानी तो नॉर्मली पी रहा हूँ गर्म तो नहीं पी पा रहा। बट हाँ स्टीम और गागल मेरे मैंडेटरी हैं तो उस चक्कर में I think I am feeling little better and इस तरह का खराश थोड़ी ज़्यादा हो रही है। मुझे एक्चुअली काफ़ी लोगों को क्या होता है कि जैसे अपन ऐसे स्मेल करते हैं और गले में ठंडा ठंडा लगता है, मुझे वैसा फील नहीं हो रहा। तो I don't know वो ज़्यादा होता है या कम होता है बट जो नॉर्मल एक ब्रीदिंग रहती है वो I think that is fine खाने पीने में तो सब नॉर्मल ही है और uh, थोड़ा सा और क्या कहते हैं टाइमली टाइम तो सो नहीं पाते टाइमली बट हाँ ये है कि नींद फिर प्रॉपरली लेके सुबह उठते हैं आराम से। लास्ट टू डेज़ में मुझे आई मीन लाइक कुछ ऐसा इश्यूज़ या symptoms नहीं हुए। सिक्स और सेवन कहते हैं कि उस ये जो सिक्स टू टेंथ का बीच का फ़ेज़ होता है थोड़ा सा क्रिटिकल होता है। और but touch wood I think ज़्यादा इन्फेक्शन ज़्यादा कुछ है नहीं हम सबको तो ऐसा कुछ क्रिटिकलिटीज़ symptoms नहीं दिखे। uh, थोड़ा सा साथ में हँसी मजाक कर लेते हैं। कोई अगर अकेला है तो I can understand कि वो कितना बोर फील कर रहा होगा। So I can only suggest कि utilize your time in reading something और डूइंग सम मेडिटेशन और नहीं तो सो सबसे अच्छी चीज़ तो वही है इस समय। Nothing better than that if you can sleep completely and take full rest I think that is most important दवाइयाँ मेरी सेम ही चल रही हैं, ऐसा कोई चेंजेस नहीं हुए। ब्रदर का थोड़ा इन्फेक्शन ज़्यादा था, उसका H R C T six आया था। तो एक आई थिंक एक uh, क्या कहते हैं एक एक स्टेरॉइड उन्होंने ऐड किया है। मैं उसका एक बार नाम चेक करके एक बार I just again start the video तो I tell the name as well हाँ जो भाई को जो स्टेरॉइड मिला है that is methyl prednisolone tablet सोलह एम जी की है ये कार्टिप्रेड सिक्सटीन इसका नाम है। ऐसे दिखती है दवाई ये।
Okay, if it can be shown properly, but ठीक है, आई थिंक वो डॉक्टर सजेस्ट करेंगे अगर स्टेरॉइड किसी को लेना है तो। आई थिंक ये स्टेरॉइड इसलिए है क्योंकि आप घर पे हो, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन ना हो, सो इसलिए दिया जाता है। ऐसे कुछ वरीड की बात, मतलब there is nothing to worry out है, बट हाँ पॉइंट ये है कि आ, घर पे हैं तो <clears throat> you need to take much better precautions. तो भाई जनरसली टाइमली स्टीम ले रहा है, टाइमली गागल कर रहा है और उल्टा भी लेट रहा है क्योंकि ऑक्सीजन लेवल अगर इंक्रीज़ करना है, अगर कुछ कम ज़्यादा ना हो जाए तो उस चक्कर में तकिया लगा के आप सोते हैं ऐसे करके, तो दैट इंक्रीजेज ऑक्सीजन और उसको उससे फ़ायदा भी हो रहा है। So that is something good. उसको खांसी नहीं है, दैट्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट, क्योंकि अगर कफिंग या खांसी ज़्यादा होती तो फिर इशू हो जाते, फिर हम सोचते कि हम उसको थोड़ा ज़्यादा कुछ कराएँ। बट हाँ, अगर आपका भी H R C T score ज़्यादा है या फिर आपको लग रहा है कि आपकी कफिंग ज़्यादा हो रखी है और आप ठीक नहीं हो रहे, तो I will advise you to talk to your doctor. I am sure doctor will recommend some steroids which is most important in COVID symptoms and such scenarios. अगर छः या सात दिन के डोज के बाद भी आप ठीक फील नहीं कर रहे हैं, then I think there is some challenge. आपको अगर आपने hrct नहीं कराया तो hrct कराओ। hrct एक्चुअली आपको सी टी स्कैन में कंप्लीट आपके लंग्स का प्रॉपर पिक्चर देता है और वो दिखाता है कि कहाँ कहाँ पे कितना लेवल ऑफ इन्फेक्शन है। एंड, uh, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आप अब जैसे हम ऊपर एक फर्स्ट फ्लोर पे हैं और नीचे मॉम डैड सेकंड फ्लोर पे, एंड, uh, मॉम को symptoms आ रहे थे, चेस्ट में थोड़ा सा कंजेशन मान लीजिए, वीकनेस, हल्का सा माइल्ड फीवर, और लेकिन सारे काम वही कर रही थी, खाना बनाना हो गया या और मेड को भी छुट्टी दे दी थी उन्होंने क्योंकि हम लोग पाँच छः जने covid हैं, चाहे वो फर्स्ट फ्लोर पे ही हैं बट स्टिल उन्होंने मेड को छुट्टी दे दी थी। अब सारे काम वो खुद ही कर रही है तो उन पर सारा लोड आ गया था। और फिर एक इमोशनल भी हो जाता है कि सबके सब हैं and you can't see them and you can't watch them. I think थोड़ा सा मेंटल ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। तो उनको मैं दिखाने ले गया था E H C C hospital Jaipur में। तो वहाँ पे मतलब उस दिन भी, उस दिन तक भी जो उनका कोरोना का टेस्ट आया था वो नेगेटिव आया था। वहाँ पे एक्सरे कराया था, थोड़ा सा इन्फेक्शन उसमें डॉक-, दिखा डॉक्टर को हल्का सा। ई सी जी कराई, ई सी जी में कुछ भी नहीं आया, तो हार्ट का कोई इशू नहीं था उसके अंदर। फिर hrct कराई, hrct के अंदर सिक्स लेवल का इन्फेक्शन आया, which is again mild, but precautionary basis पे। और अब जैसे हम लोग भी घर पे यहाँ पे ऊपर के फ्लोर पे, अ, क्वारंटाइन है, एक तरीके से आइसोलेशन में है, वो भी अगर हमारे साथ आ जाती और पापा नीचे अकेले रह जाते फिर, और फिर, फिर खाने पीने का इशू होता, फिर वो mentally you know moms how are they, तो वो सोच के फिर हमने उनको फिर हमने यही सजेस्ट किया कि आप एडमिट हो जाओ, इस बहाने आप कम से कम प्रॉपर पाँच छः दिन आप, अ, हॉस्पिटल में रिलैक्स करोगे। और हमें bed properly immediately hand to hand मिल गया था, तो फिर कोई इशू भी नहीं था। And thanks to that person जिन्होंने अरेंज करवा दिया था हमें बेड। तो I think it all went well, so इसलिए हमने उनको एडमिट करा दिया और I am sure she will be more happier there, at least चार पाँच दिन के लिए वो सुकून से शांति से वहाँ पे रहेंगी।
और covid के दौरान मैंने ये भी देखा, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा थ्रोट बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहा है, बाकी सबका शायद ज़्यादा नहीं रहा, लेकिन covid के दौरान you know there are lot of thing which I have seen as a COVID patient. You don't you don't feel like talking to so many people, you don't feel like even watching TV और even watching mobile phone. I think यहाँ पे भी I am sure आप लोग अगर सहमत करते हो तो प्लीज़ कमेंट करें if you are one of them, और या फिर अगर आप covid रह चुके हैं पॉजिटिव पहले तो how what were your things in your mind and what all things were coming up, और आपने कैसे अपने फेस को मैनेज किया। तो ये चीज़ें थोड़ी देखनी ज़रूरी होती हैं। बट इसमें ये चीज़ है कि ये इस चीज़ को ना बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस नहीं लेना, लेकिन हाँ किसी भी सिम्टम को अवॉइड नहीं करना। और parallelly if you are not a COVID positive then steam, gargle, गर्म पानी, काढ़ा, हल्दी का दूध, ये चार पांच चीज़ें जो ये home remedies हैं, ये I think precaution भी यही है और क्योर भी यही है। मुझे तो यही समझ में आया अभी तक इस बीमारी के अंदर, अनटिल अनलेस ये ज़्यादा लंग्स में इम्पैक्ट ना कर दे तो एक क्रिटिकल चीज़, एक क्रिटिकल सिचुएशन बन जाती है। और अगर कोई अगर सीनियर सिटीज़न है तो ये ज़रूर क्रिटिकल बन सकता है, बट I think उसके अलावा मोस्टली केसेस में शायद ये ना बने। I think कोई लापरवाही होगी किसी की, हम हमारे बीच में हम हम किसी चीज़ को मिस कर देंगे, डोज को या स्टीम को, या आलस में हम कोई चीज़ नहीं करेंगे, तो I think वही इस चीज़ को क्रिटिकल बनाती है। उसके अलावा I think इतना कुछ परेशान होने वाली या स्ट्रेस लेने वाली चीज़ नहीं है। बट हाँ, एज अ covid पेशेंट ज़रूर हम लोग अवॉइड करते हैं ज़्यादा बात करना या ज़्यादा किसी से डिस्कशन करना, और कोई अकेला बंदा है तो I am sure it depends कि आपकी क्या मेंटल स्टेट है। तो इसलिए अपने आप को ऑक्यूपाई रखिए, अच्छी चीज़ें पढ़िए। I think that's what I am repeating again and again. और बाकी लोग जो नहीं हैं उनको मैं यही कहूँगा कि covid पेशेंट्स जनरली जब आइसोलेशन में रहना ना बड़ी अलग सी बात होती है यार। I mean it's very typical. Shri Ram चौदह साल के लिए वनवास में थे, तो we we can understand they were doing, you know, he was doing lot of different things. हम लोग एक घर में, एक रूम में कोई कहाँ पे है, वो टीवी है नहीं है, वॉशरूम है नहीं है, हाइजीन मेंटेन करना, आ, किसी के लिए अगर घर में अकेला ही है सब कुछ ही खुद ही करना है, तो बर्तन भी खुद के ही हैं, वो भी अलग से मैनेज करना। अब आपके समझो घर में कोई हस्बैंड वाइफ है और छोटा बच्चा और किसी एक को हो गया, तो दूसरा बंदे के लिए तो हाइजीन भी है, सफाई भी है, और जिसको है वो भी टेंशन में रहेगा कि यार मेरी वजह से जो मैं बर्तन है जो मैं एक्सचेंज कर रहा हूँ चीज़ें उसके थ्रू ना फैले। तो ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में रहती हैं। तो I think हमें बेसिक चीज़ें जैसे थर्माकोल हो गया, या फिर हमें ये यूटिलिटी प्लेट्स हो गई, या फिर हमें ये जो Easy to throw easy to use utensils होते हैं, है ना, यूज़ एंड थ्रो वाले, इनको हमें घर में रखना चाहिए। इवन ग्लासेस भी रखो, चम्मच भी रखो, मैं तो कह रहा हूँ। और स्टीम नहीं है तो स्टीम तो रखो ही, मतलब ये सब बेसिक बन चुके हैं अब आप हाइजीन के मामले में। और कोई मेहनत क्यों करे जब आपकी तबीयत ही ख़राब, आपको अपने शरीर ही आपको ध्यान नहीं दे रहा, मतलब आपको पुश नहीं दे रहा, तो आप कैसे उठ के काम कर लोगे। मतलब लिटरली आज डे एट है, राइट, सिक्स्थ डे तक मेरे में कोई हिम्मत नहीं थी कुछ भी करने की, टू बी ऑनेस्ट। कल ज़रूर थोड़ी हिम्मत आई है। आज डे एट पे मैं आज प्रॉपरली टाइम पे उठा हूँ, सुबह सिक्स सिक्स थर्टी, अपने आप ही नींद खुल गई मेरी। मैं उठा, फ्रेश हुआ, ब्रश व्रश किया, आराम से पानी वानी पिया, खूब गर्म करके आराम से गागल किए मैंने उठते ही। सब सो रहे थे, फिर मैंने पूरे घर में मॉपिंग कर दी। मेरा पूरी एनर्जी थी, मुझे दोपहर तक मुझे कुछ नहीं हुआ, I was like completely fine. नाश्ता वाश्ता, सबसे बातें करना, बुक पढ़ना और सारे काम आराम से हो गए। बारह एक बजे जाके मैं फिर सोया दो घंटे के लिए, और तब तक फिर तब ऐसा लगा कि बस बहुत काम कर लिया। तो दैट इज़ अनदर पॉइंट कि एनर्जी जो है उसको आप कंज्यूम ना करें, उसको सेव करें, उसको स्टोर करें, क्योंकि वो एनर्जी क्या है वो आपको लगेगा कि बहुत अच्छे हो गए अब आप, अब आप बहुत सारे काम कर लोगे, सारे काम ही आप कर सकते हो। लेकिन अब that that depends on individual, आप अकेले हो या आपके साथ में भी कोई और आइसोलेशन में है। I think that's how you can share the load. और हाँ, इसमें आपको सबको खुद का ही ख्याल रखना है। Do not expect any other patient also if you are with someone else कि वो भी आपका ध्यान रखे, आप दोनों एक दूसरे का ध्यान रखें, दैट इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट. और अगर कोई अकेला ही बंदा घर में है तो एक अलग सिचुएशन हो जाती है, तो मेंटली फिर बाकी लोग स्ट्रेस्ड आउट ना हो। I think that's what important thing is. And FabiFlu का हमारा पाँच दिन का कोर्स था, लोडिंग एज सच नहीं था हमारे प्रिस्क्रिप्शन में, तो हमने कोई एज सच मतलब लोडिंग नहीं किया। लोडिंग मतलब Day 1 पे एक्स्ट्रा डोज दिया जाता है आपको अगर आपका हाई इन्फेक्शन हो तो। तो Day 1 में अधिकतर डॉक्टर सोलह सौ एम जी सुबह और सोलह सौ एम जी रात का प्रिस्क्राइब करते हैं, और Day 2 से आठ सौ एम जी सुबह और आठ सौ एम जी रात को करते हैं। इट कैन प्लस माइनस, हर एक डॉक्टर का हर एक इन्फेक्शन के हिसाब से हर एक पेशेंट के अलग डोसेज है, तो do not go as this is a stand alone thing और अ सैक्रोसेंट थिंग, बट हाँ it can be done as a plus minus. Plus as such nose blockage नहीं है मुझे, हेडेक नहीं है, बॉडी एक नहीं है। I think I am taking proper sleep और ज़्यादा स्क्रीन एक्सपोजर नहीं है मेरा। So I think with that I think I am doing well, recovering well, in even in fact all of us out here are also recovering well. So ऐसा कुछ चैलेंज नहीं है और uh, इसलिए अभी तक कुछ टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अभी डोसेज अब देखते हैं हम, I think I am thinking at least दस से ग्यारह दिन तो डोसेज लें और दो तीन दिन का ब्रेक लेके फिर फोर्टीन या फिफ्टींथ डे को हम अपना hrct या फिर कोरोना का टेस्ट कराएं और फिर उसके हिसाब से डिसीजन लें कि क्या करना है। But let's see, I think कल जाके एक बार डॉक्टर से मिलेंगे एंड जो जैसा भी वो बोलेंगे उसके अकॉर्डिंग फिर डिसीजन लेके then will go ahead. And because ये चीज़ ऐसी है कि there is no you know का फ्लो, सबकी अपनी अपनी थ्योरीज हैं, तो ठीक है, अब बीमारी अजीब सी है तो क्या करें, ट्रीटमेंट भी अलग अलग सही है इसके अंदर। सो नथिंग, इससे अच्छा वरी होने से अच्छा है कि चुपचाप एक बार कर लो सारी चीज़ें। होना तो है, काफ़ी लोगों को दूसरी बार भी हुआ है एक साल के अंदर, तो आई एम श्योर ये आगे भी वापस भी होने के चांसेस हैं। तो फिर लाइफ में हाइजीन और ये स्टैंडर्ड सारे इंक्रीज़ करने ही पड़ेंगे। So there is no other option to that. So good, take care everyone. Please follow all your home remedies, do not leave out any of the thing, and uh, thank you for watching the video and stay safe. Jai Shri Ram.